तो pawan singh जी के आंख से आंसू आने लगा।
pawan singh का आंख से आंसू आने लगे आपकी बातों को सुनकर।
बिल्कुल बिल्कुल, उन्होंने
ये बड़ा खुलासा ये कर रहे हैं कि karakat pawan singh चुनाव लड़ रहे हैं, इनसे मुलाकात होती है और pawan singh जो है आंख से आंसू आ जाते हैं। अब आंख में आंसू क्यों आए, ये क्यों रुला दी pawan singh को, चले जानते हैं, बताइए।
कि दूर दूर तक वहां पे विकास नजर नहीं आएगी, सारा विकास उपेंद्र कुशवाहा जी के घर पे नजर आएगी, उनके घर पे मिलेगी। ये सच्चाई है karakat लोकसभा क्षेत्र की। ना तो वहाँ प्रधानमंत्री आवास योजना है, ना वहाँ पे उज्ज्वला योजना है, ना वहाँ पे जल नल योजनाएं हैं। और सबसे आश्चर्य की बातें हैं कि जब महिला के बीच में पहुंची तो लोग तो ऐसे कह रहे थे कि मैडम हमारे पास तो 10 साल से राशन कार्ड भी नहीं है। काट लोकसभा क्षेत्र जो नंबर 1 पे ट्रेंड कर रहा है, किसकी वजह से? pawan singh की वजह से। जब एक ट्वीट इतना तूफान ला सकता है तो आप समझ लीजिए कि जीतने के बाद कितनी आंधियां आ सकती है। तो जब चलियन पवन तो रोकियन कवन सकता है।
pawan singh साहब की क्या क्या बात हुई?
मैं खुद की आंखों के आंसू रोक नहीं पाई। मुझे
पत्नी से बात हुई है pawan singh की, ज्योति सिंह से?
बिल्कुल हुई।
क्या बोली ज्योति सिंह? bhojpuri के पावर स्टार कहे जाने वाले pawan singh karakat से ताल ठोक चुके हैं और इस ताल ठोकने के बाद कई सारे लोग उनके साथ जुड़ते जा रहे हैं। खासकर karakat में जिस तरीके से भीड़ हो रहा है, karakat का नाम पूरे भारत में गूंज रहा है। karakat को लेके पूरे भारत में चर्चा है, क्योंकि bhojpuri के सुपरस्टार और पावर स्टार ने ताल ठोका है। वहीं दूसरी तरफ उपेंद्र कुशवाहा जो कि केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं, वो वहां से चुनाव लड़ रहे हैं। एक टिकट उनके पार्टी को मिला है, वो टिकट karakat से खुद उपेंद्र कुशवाहा लड़ रहे हैं और वो एनडीए के प्रत्याशी हैं। अब जो है घमासान जो है karakat में, वो pawan singh और उपेंद्र कुशवाहा के साथ साथ राजा राम सिंह कुशवाहा यानी कि त्रिकोणीय हो गया है। अब इसमें कौन जीत रहा है? आखिर priyanka jha सोशल एक्टिविस्ट karakat में pawan singh को क्यों जिता रही हैं? karakat जो है वो परिवर्तन कर पाएंगे pawan singh? क्या है एजेंडा, क्या है मुहिम, क्यों है priyanka jha उनके साथ? चले जुड़ते हैं और बात करते हैं सीधे priyanka jha से और जानते हैं karakat में आखिर इनका क्या काम है। कैसी हैं?
बहुत मस्त हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद।
क्यों karakat?
क्योंकि ज़रूरत है karakat को विकास की।
किसकी? कौन लाएगा विकास की गंगा बहाएगा?
pawan singh और कौन? कैंची छाप।
कैंची छाप, चुपचाप कैंची छाप।
बिल्कुल, चुपचाप कैंची छाप।
<laughs> किसको किसको काटेगा ये कैंची?
जिसने वहाँ के जनता को ठगने का काम किया। अब सच, मैं सच्चाई बता रही हूँ वहाँ की।
अच्छा, क्या अनुभव हुआ बक्सर, माफ कीजिएगा, karakat जो आप पहुंची तो किस तरीके से आपने माहौल देखा, क्या आपको लगा कि ये ये चीजें होनी चाहिए जो नहीं हुई?
मैं सच्चाई बताऊं तो karakat लोकसभा में कुछ विकास ही नहीं हुआ है। वहाँ के जनता त्राहिमाम कर रहे हैं विकास को देखने के लिए। जनता उम्मीद लगा के बैठे हैं कि कभी तो विकास हमें दिखे। हम लोग से पूछते हैं कि भैया आपने विकास को देखा, लोग कहते नहीं विकास तो कभी आया ही नहीं इस क्षेत्र में। तो ये वहाँ के लोगों का कहना है। ना तो वहाँ प्रधानमंत्री आवास योजना है, ना वहाँ पे उज्ज्वला योजना है, ना वहाँ पे जल नल योजनाएं हैं। और सबसे आश्चर्य की बातें हैं कि जब महिला के बीच में पहुंची तो लोग तो ऐसे कहते कि मैडम हमारे पास तो दस साल से राशन कार्ड भी नहीं है। अब बताइए विकास आपको दिख रही है कहीं से? अब वहाँ पे लोगों को कोई
राशन कार्ड दस साल से नहीं पहुंच रहा है, पिछले दस साल का कार्यकाल मोदी जी का रहा है।
मोदी जी का रहा। ये मैं ये कह रही हूँ कि ये जो काम है, ये वहाँ के विधायक, सरपंच, मुखिया, हर लोगों की चीज़ ये है जो चलो राशन कार्ड बनवाना या कुछ भी करना,
लोकल जनप्रतिनिधि जो है वो गड़बड़ कर रहे हैं,
कोई गड़बड़ क्या पूरा घोटाला है वहाँ पे। बिना पैसे का एक पेपर तक आगे नहीं जा रहा है। karakat लोकसभा क्षेत्र का लोगों का ये कहना है, इतनी तकलीफ में है वो लोग। लेकिन जब से pawan singh वहाँ से एक ट्वीट के माध्यम से बोला कि मैं karakat आ रहा हूँ, वहाँ के माताओं बहनें का, वहाँ के लोगों का हमें आशीर्वाद चाहिए, तो लोगों में एक नई उम्मीद की किरण जगी कि अब शायद हम विकास को देख पाएंगे, अब शायद हमारे क्षेत्र का विकास होगा। तमाम बंद पड़े फैक्ट्रियां, ना जाने कितने युवाओं को उसमें रोजगार मिलती, वो फैक्ट्रियां बंद है। वो डालमियागंज कितनी बड़ी फैक्ट्रियां, ना जाने कितने लोगों की रोजगार की एक उम्मीद है वो फैक्ट्री, लेकिन वो बंद पड़ी है।
डालमिया नगर
तो हर बार के लोग वहाँ पे ठगे जाते हैं। जनता वहाँ पे जब बड़े-बड़े नेता लोग आते हैं तो पहले यही बात कहते हैं कि हम आएंगे तो ये डालमिया फैक्ट्री जो है वो खुलवाने का काम करेंगे, हमारा चुनावी मुद्दा होगा यहाँ का विकास, यहाँ पे हर चीज़ शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य पे ध्यान दिए जाएगी। लेकिन मैं आपको कह दूं कि दूर दूर तक वहाँ पे विकास नज़र नहीं आएगी, सारा विकास उपेंद्र कुशवाहा जी के घर पे नज़र आएगी, उनके घर पे मिलेगी। ये सच्चाई है karakat लोकसभा क्षेत्र की। आप बताइए, karakat लोकसभा क्षेत्र का नाम कोई जानता था? हम नहीं जानते थे, ये हकीकत है। लेकिन जब से pawan singh ने एक ट्वीट मारा,
आप तो karakat घूम भी ली।
अब वही कह रही है pawan singh का देन है। आज karakat लोकसभा क्षेत्र जो नंबर वन पे ट्रेंड कर रहा है, किसकी वजह से? pawan singh की वजह से। जब एक ट्वीट इतना तूफान ला सकता है तो आप समझ लीजिए कि जीतने के बाद कितनी आंधियां आ सकती है। तो जब चलियन पवन तो रोकियन कवन। तो पवन चल चुकी है और अब उसे कोई रोक नहीं सकता।
pawan singh साहब की क्या क्या बात हुई?
हमारी बात मुद्दे पे ही हुई है। जो
क्या क्या बोला आपने pawan singh से, क्या बोला आपने pawan singh को, क्या सजेस्ट किया कि काराकाट में हमने ये ये चीज़ देखा है, ये चीज़ होना चाहिए, आपने कुछ डिस्कशन किया, क्या बात हुई pawan singh साहब की, क्या बात हुई ये बताइए।
मेरी pawan singh से मेरी बात यही हुई कि जब मैं ग्राउंड पे गई हूँ और हकीकत मैं देखी हूँ आँख से, तो मैं खुद की आंखों के आंसू रोक नहीं पाई। मुझे सच्चाई दिखी कि हम यहाँ पे चांद पे पहुँच गए हैं, लेकिन धरातल पे अभी भी हम शून्य पे खड़े हैं, धरातल पे अभी भी हम शून्य पे खड़े हैं। तो ये सच्चाई है। जब मैंने उनको सारी बात बताई तो pawan singh जी की आंख से आंसू आने लगा।
pawan singh का आंख से आंसू आने लगे आपकी बातों को सुनकर।
बिल्कुल बिल्कुल, उन्होंने,
ये बड़ा खुलासा ये कर रहे हैं कि काराकाट pawan singh चुनाव लड़ रहे हैं, इनसे मुलाकात होती है और pawan singh जो है आंख से आंसू आ जाते हैं। अब आंख में आंसू क्यों आए, ये क्यों रुला दी pawan singh को, चले जानते हैं, बताइए।
मैं आपको बता दूं कि वहाँ पे एक बहू आई थी, दस रोज पहले ही बहू आई थी। मैं जब गई उनके घर तो मुझे भी वो शादी वाला मिठाई उठाई खाने को मिली। मैं बोली कि माता जी आपकी बहू शौचालय कहाँ जाती है? तो बोली मैडम खुले में। अब आप बताइए कि इस समय में भी यहाँ बेटी बहू खुले में शौच करने जा रही है। जब ये सब चीज़ें मैंने उनको बताई तो उनकी आंख के आंसू रोक नहीं पा रही थी और उनको ये हो रहा था कि सच में यहाँ पे लोगों की ज़रूरत है। और ये pawan singh ही नहीं, यहाँ के जनता जो काराकाट लोकसभा क्षेत्र की जो जनता है वो चाहते हैं कि अब हमारा बदलाव हो। अब अगर कोई हमारा बदलाव ला सकता है, हमारे क्षेत्र का विकास कर सकता है, अगर हमारे क्षेत्र का कोई विकास कर सकता है, शिक्षा रोजगार स्वास्थ्य पे अगर कोई बात कर सकता है ना, तो एकमात्र तूफान pawan singh है।
अच्छा, एक सवाल है, आरा से आपने पूछा नहीं कि आप आरा से क्यों चुनाव नहीं लड़े? आप नहीं नहीं
भैया काराकाट लोकसभा क्षेत्र भी तो उनकी जन्मभूमि ही है, वो कौन सा अलग हुआ?
कैसे कैसे जन्मभूमि हो गई?
कैसे नहीं हुआ बताइए? अब दो भाग में बट चुका है, इसका मतलब क्या? आरा, आरा और ये क्या अलग है?
पहले वो बिक
आप मुझे बताइए
शाहबाद बोलिए, पूरे शाहबाद, शाहबाद पूरे शाहबाद में बक्सर भी आता है, आरा भी आता है, सासाराम भी आता है और काराकाट भी आता है।
तो क्या वो अलग है? अलग नहीं, बिहार उनकी जन्मभूमि है, कर्मभूमि है। आप बताइए, वही मैं कह मैं यही कह रही हूँ कि pawan singh चाहते ना तो बिहार में कहीं से भी चुनाव लड़ सकते थे, लेकिन उन्होंने काराकाट लोकसभा क्षेत्र ही क्यों चुना?
बिहार में कहीं भी लड़ सकते हैं, लेकिन काराकाट क्यों गए?
क्योंकि वहाँ पे उन्होंने देखा कि मेरी ज़रूरत है, सच में वहाँ विकास की ज़रूरत है।
अच्छा, आरा में पूरे पूरा हो चुका है विकास, इसलिए जो है काराकाट का विकास करना बाकी है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसी देखिए, जहाँ पे उन्हें लगा कि नहीं मेरी भी ये जन्मभूमि है, मेरा ये व्यक्तित्व है। देखिए उनको तो आसनसोल से भी टिकट मिली थी, मिली थी ना। उन्होंने क्या कहा कि नहीं मुझे चुनाव नहीं लड़ना है, मैं बिहार में चुनाव लड़ूंगा, मैं बिहार के लिए काम करूंगा, मैं बिहार के युवा के लिए बात करूंगा। तो ये उनकी एक राय है कि मुझे काराकाट लोकसभा, क्योंकि सच में वहाँ पे ज़रूरत है, क्षेत्र की विकास रुकी हुई है,
क्या क्या विकास हो सकता है pawan singh के आने से?
बहुत कुछ हो सकती है। कैसे मैं बता रही हूँ।
मैंने तीन चार नाम गिनवाइए, डायरेक्ट नाम बोला,
सबसे पहले तो मिनी फिल्म इंडस्ट्रीज जो बोले हैं pawan singh, आप सुनिए ही हैं। दूसरी है कि जो बंद पड़े फैक्ट्रियाँ हैं वो खोली जाएगी, बिल्कुल। दूसरी जो हमारा मेन मुद्दा है, शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य। जाके देखिए वहाँ पे अस्पताल की स्थिति, आप इन नहीं कर पाइएगा, आप घुस नहीं पाइएगा हॉस्पिटल में, ऐसी बद से बदहाली स्थिति है।
गई हैं आप
बिल्कुल मैं यही बता रही हूँ। तो ये सब चीज़ें उनकी मेन प्राथमिकता है। महिला सुरक्षा, नहीं नहीं, महिला सुरक्षा, हर जगह पिंक टॉयलेट की मांग, उनका ये पहला ये मांग है कि हमारे पहला प्राथमिकता है महिला सुरक्षा को लेकर के।
मुंबई, मुंबई नहीं ना चले जाएंगे।
और आपने कहा कि मुंबई तो नहीं ना चले जाएंगे, तो मैं आपको कहूँ कि उनकी पहचान माँ सरस्वती से है और वो अपने कामों को लेकर के हमेशा पॉजिटिव रहते हैं और रहना भी चाहिए लोगों को। तो जाहिर सी बात है काम होगा तो हर जगह वो जाएंगे, लेकिन जिनका, जिसे वो अपना कर्मभूमि मान करके वहाँ पे दावा ठोके हैं, वो भी उनका पहला प्राथमिकता है।
पत्नी से बात हुई है pawan singh की, ज्योति सिंह से?
बिल्कुल हुई है।
क्या बोली ज्योति सिंह? पूछी नहीं कि भैया के साथ ठीक से रहिए आप, <laughs> साथ बना रहे।
हम लोग एक, मैं आपको बताती हूँ कि हम लोग एक ही साथ एक मंच पे थे और आपको क्या लगता है कि भैया के साथ नहीं है तो भौजाइया कैसे पहुँच गई स्टेज पे? तो जब आप एक हैं तभी तो स्टेज पे हैं। तो ज्योति भी हम लोग के साथ अब रैली में घूमेगी काराकाट में। हाँ, हम लोग बिल्कुल, हाँ
बड़ा खुलासा हो गया भाई, इनके साथ ज्योति सिंह दिखेंगी, पत्नी pawan singh की,
जी, उनकी माँ भी आ रही है और ज्योति नहीं, pawan singh की माँ और ज्योति सिंह, हम लोग रैली करने वाले हैं काराकाट लोकसभा क्षेत्र में।
ज्योति सिंह की, pawan singh की माँ।
जनता का आशीर्वाद मिल रही है।
देख रहे हैं Asha Ek Bharat, और आपने देखा किस तरीके से जो है ज-, जबरदस्त अंदाज में इन्होंने कई सारी बातें रखी है। आप अपनी राय जरूर दीजिएगा कि आपको क्या लगता है इस बार power star pawan singh karakat में जीत के हासिल करते हैं या नहीं करते हैं, जरूर अपनी राय दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत। आप देख रहे हैं Asha Ek Bharat. धन्यवाद।